किसान भाइयों नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अब नवंबर महीना ख़त्म होने में आया है, दस दिन और बाकी रहे हैं नवंबर महीने के, तो आपको लहसुन में तेज़ी देखने को मिलेगी या मंदी देखने को मिलेगी, तो हम इस वीडियो में बात करेंगे। आपको लहसुन अभी तक और रोकना है या अभी बेचना है, तो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो किसान भाई, हम वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास के घंटे के निशान पर भी आप ज़रूर बटन दबा दीजिए, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियो के नए नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिले। दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मैंने एक और नया चैनल बनाया है जो कि मंडी भाव के नाम से है, तो उसको भी आप सब्सक्राइब करें। उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं नवंबर महीने में लहसुन का हाल चाल के बारे में। तो दोस्तों, आपको नवंबर महीने में हाल चाल की बात करते हैं तो नवंबर महीने में आपको लहसुन में बाजार सामान देखने को मिला है। दोस्तों, कई दिन हज़ार पाँच सौ रुपये लहसुन ऊपर और नीचे उतार चढ़ाव चलता रहता है। इसमें ज़्यादा तेज़ी ना तो देखने को मिली और ना ही ज़्यादा मंदी देखने को मिली। बाज़ार इसमें समान रहा नवंबर महीने। और दोस्तों, दस दिन अभी बाकी रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको नवंबर महीने में आपको ज़्यादा और लहसुन में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों, समान लहसुन एक महीने से रहा है, तो अभी भी दस दिन तक लहसुन में समान तेज़ी देखने की आशा हमें दिखाई दे रही है। क्योंकि दोस्तों, हम कुछ लहसुन की बात करते हैं तो आवक ज़्यादा होने के कारण लहसुन का भाव न तो ज़्यादा बढ़ रहा है और न ही कम हो रहा है। दोस्तों, मंडियों में आवक इस समय लहसुन की बहुत ही ज़्यादा आ रही है, जिससे कि लहसुन का भाव ज़्यादा नहीं बढ़ पा रहा है। दोस्तों, हम बात कर लेते हैं कि लहसुन का आपको लहसुन बेचे या आप रोके। दोस्तों, आपको जिस समय समय पर आपको लहसुन में तेज़ी दिखे उस समय अपना लहसुन निकालते रहिए, क्योंकि दोस्तों इसका प्रमुख कारण ये रहा है कि अगर आपको लहसुन में हज़ार से दो हज़ार तीन हज़ार रुपये की अगर आपको तेज़ी देखने को मिलेगी महीने भर के बाद में, तो आपको तो भी आपके घाटा पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों, अभी आपने लहसुन को रख रखा होगा बोरियों में, तो बोरियों में आपके धीरे धीरे वज़न कम पड़ता जा रहा है और आपका लहसुन ख़राब भी होता जा रहा है। जैसे जैसे दिन निकलते जा रहे हैं वैसे वैसे लहसुन का वज़न और लहसुन ख़राब होता जा रहा है, जिसके कारण आपको भाव भी ऊपर जाएगा तो आपको घाटा मिलेगा। इसलिए जब जब भी आपके लहसुन में तेज़ी दिखे तो आप अपने लहसुन को बेच देवे। दोस्तों, अभी तक और भी उम्मीद जताई जा रही है कि लहसुन में आपको आगे और तेज़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों, तीस हज़ार का अनुभव लगा रखा है, तीस हज़ार रुपये के पार जा सकता है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसके दो कारण सामने निकल कर आ रहे हैं। पहला कारण ये है कि पुराने स्टॉक की बात करते हैं तो अभी सरकार के पास पुराना स्टॉक ना ही बचा है और ना ही अभी इस वक्त है, क्योंकि दोस्तों पानी के कारण ख़राब हो चुका है तो वह कुछ काम में नहीं आया। और दोस्तों पुराना लहसुन इतना भी नहीं है कि सरकार अभी स्टॉक करे। और दोस्तों दूसरी बात है कि बुआई में देरी, इस बार दोस्तों अधिक वर्षा के कारण बुआई में भी देरी हुई है। अभी तक हमारे इधर तो लहसुन की बोवनी चल रही है, जिससे कि नए लहसुन की बुआई में अभी महीने से दो महीने की देरी हो चुकी है, जिसके चलने के कारण आपके लहसुन, नया लहसुन देरी से आएगा, जिसके चलते आपको पुराने लहसुन के स्टॉक से ही आपको काम चलाना पड़ेगा, जिसके कारण आपके पुराने लहसुन के भाव बढ़ने की पूरी आशंका हमें दिखाई दे रही है। तो अभी आप लहसुन को तेज़ी आते समय आप बेचें ताकि आपको आगे आने वाले समय में घाटा ना पड़े। और मेरी अनुमान से तो आप लहसुन को अभी रख लेवे, आपको बाद में और भी इसमें ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी दोस्तों। तो दोस्तों यह थी नवंबर महीने की तेज़ी मंडी रिपोर्ट। नवंबर महीने भी महीने में भी दोस्तों लहसुन का भाव कम नहीं होगा, अभी दस दिन बचे हुए हैं, लेकिन भाव और ऊपर चढ़ने की आशंका हमें दिखाई दे रही है। तो दोस्तों अगर आप लहसुन को और भी रोक सके तो रोक लो, और आपकी इच्छा है आप बेचे तो बेच दे। तो किसान भाई ये जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों अधिक से अधिक किसानों तक पहुंचाए जिन्हें पता चले कि उनके लहसुन को बेचना है या रखना है, ताकि आपको वीडियो पूरा देखे तो आपको सब बातें समझ में आ गई होगी। तो धन्यवाद किसान भाई, हम मिलते हैं अगले वीडियो में।